एक कपल जंगल में अपनी अनिवर्सरी स्पेंट करने के लिए आता है तबी जूल्स की डाक साइड बाहर आ गई थी मूवी एक बहुत ही जबर्दसा टर्न लेती है और हमेशा हमारी सीट की एज़ पर रखती है हेलो फ्रेंट्स आज हम आपको वाट किप्स यू अलाव ये 2018 की एक थ्रिलर हॉलिवड मूवी एक्स्पेंट करने वाला हो इसके बारे में जादा बताना स्पोईलर होगा तो डारेक्ली एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम एक कपल को देखते है जूल्स और जैकी इनकी वेडिंग अनिवेसरी थी तो जैकी की जंगल के घर पर जाकर इसे उस पेंट करना चाते थे यह आपर बोचे तो जूल्स को एकर बहुत अच्छा लगता है अलग-अलग चीज़े करने का इन्होंने प्लान नहीं किया जूल्स जब घर देख रही थी तो अचानक से जैकी गायब हो जाती है वो हर जगा पर उसे ढूनती है तो जैकी लेक के पास खड़ी थी जैकी ने कहा कि स्टॉम की वज़े से बोर्ट हाउस बरबात हो चुका है इसके बाद रात में हैंग आउट कर रहे थी जैकी अपने गिटार पर गाना वज़ाना स्टार्ट कर दिया इगाना बहुत ही डाग था अपने अंदर के डेविल को बाहर निकाला जाया इसके लेरिक्स थे इगाना जूल्स को इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता तो जैकी के पासो चली गए और ये दोनों इंटिमेट होने लग जाते है अजानक से इने बाहर गाड़ी की आव घर पर चोरी हुई थी और इसी वज़े से जब मैंने तुमारे घर पर लाइट देखा तो मैं चेक करने के लिए पहुच गई जैकी जूल्स को सारा से इंट्रोडूस करा दिया है और जूल्स को यहाँ यही भी पता चला कि जैकी और सारा ये बचपन की फ्रेंड्स है सारा जब जूल्स लेक के पास थी तो जैकी कहती है कि मेरे साथ चलो वो एक पुरानी बोट निकालते और लेक पर गये जैकी ने कहा कि मैं मेरी पास लाइप पूरी तरीके से भुला देना चाहती थी मुझे पता भी नहीं था कि मैं लेजबियान हूँ उसके पहले कि मेमरी में नहीं चाहती है उसने जूल्स को एक ब्यूटिफुल सा नेकलेस दिया जिनमें उन दोनों की फोटो थी है जूल्स से देखती है और उसका गुस्सा थंडा हो गया इसके बात नेक्स दिन में हम देखते है कि दोनों टार्गेट प्रैक्टिस कर रहे थे जूल्स ने बहुत के पास गई तो जिन्दा था मैंने उसे फिर से गोली मारने की कोशिश की पर मेरी गंजाम हो गई थी उसे उस बेदर को वैसे तडपता देखना पड़ा था वो कभी भी से भूल नहीं सकती जाकी कहती है मेरे फादर हमेशा कहा करते थे हम उसी चीजों को मारते हैं जिने हम खा सकते हैं उसके बाद से जाकी हमेशा अपने पास नाइफ रखती है जाकी की यह जो अब यह भी डाक सैड जूल्स को पता चली है यह उसके लिए बहुत ही वीर्ड था सुबा जूल्स उटी तो जाकी आसपास नहीं थी वो ग्रोसरी लिने के लिए टाउन में गई हुई इसका मैसेज जो जूल्स को छोड़ कर जा दिया जूल्स को लगता है कि शायद जैकी और सारा एक दूसरे को लाइक करते हैं सारा का घर लेक को क्रॉस कर करी था तो जूल्स डारेक्ली बोर्ट पर वहाँ पर पहुच जार दिया सारा ने उसे घर में अंदर भूला तब हम कभी अपने थर्ड फ्रेंड के बारे में जूल्स को बताय नहीं था ये बात सारा को बहुत जीब लगी वो गहती है हम दिनों बहुत जादा क्लोज थी जाते जाते जूल्स सारा और डैनियल को संड़े पर दीनर के लिए इनवाइट करकर जाती है नेकसिन में जूल्स वा जैकी जब एक साथ है तो जूल्स उस पर गुसा थी जैकी इसका reason बुचती है तो जूल्स ने कहा कि तुम मुझे बहुत सारी चीज़े नहीं बता दी तुम्हारे child hole friend के वारे में तुमने मुझे बताया भी नहीं जैकी कहती कि इसके बारे में बात करना मेरे लिए hard था वो जब छोटे थे तो हमेशा लेक में swimming की race लगाये करते थे एक दिन जब जैकी और उसके friend ने race लगाए तो उसकी friend पानी में डूब गई थी सबको लगा था कि जैकी ने जान बुच कर अपने फ्रेंड को डुपा दिया पर जैकी कहती है कि मैं अपने फ्रेंड से बहुत प्यार करती थी मैं कभी भी ऐसा नहीं करती जूल्स ये बात समझ लेती है और उसने उसे सहरा दिया इसके बाद दोनों एक लिफ पर आए जूल्स वियू देख रही थी तो जैकी डायर्क लिए उसे धक्का दे देती है जूल्स नीचे खुन से लटपत पड़ी हुई थी जैकी घर पर आकर प्रैक्टिस करती है कि पुलिस सो क्या बात करेगी वो प्रिटेंड करने वाली थी कि जूल्स एक्सिडेंटली नीचे गिर गई इसके बाद वो जूल्स को देखने के लिए फिर से उसके पास आई पर जूल्स वहाँ पर नहीं थी जूल्स बहुत ज़ादा पैन में यहाँ से भागने की कोशिश कर रही थी उसके शोल्डर हाथ सब कुछ डिसलोकेट हो गया था तो स्लोली स्लोली इसे रिपेर करने के वो कोशिश कर दिया अचनक से जैकी का उसे ढूनने का आवाज आ गया तो डर कर छुप जा दिया जैकी प्रिटेंड करकर बोल रही थी यह मुझे गलती होगे मुझे पता ने कि मैंने किया क्या प्लीज मुझे माफ करतो चलो हम घर चलते है उसका सारा नाटक जूल्स ने देख लिया क्योंकि जैकी अगली सेकंड में नॉर्मल पर आ गई थी यह सब देखकर जूल्स को बहुती बड़ा शौक लगता है इसके बाद रात हो गए फिर भी जैकी जूल्स को ढूंडी रही थी जैकी कहती कि में तुम्हें ढूंडी लोंगी इस जंगल को मुझसे जादा अच्छा कोई भी नहीं जानता जूल्स बेचारी अपनी सास रोक कर वो ही छिप कर रहती है इनके एक दूसरे के साथ जो भी पल थे इन सब को याद कर रही थी अगली सुबा जैकी जूल्स को मारने के लिए रेडियो गई उसने बेहोशी की दवाई अपने गन में निकाली उसे मारने के लिए चली जा दिया पैरलल में जूल्स को बहुत ही जादा नीन आ रही थी पर फिर भी इससे हो फाइट कर दिया स्लोली स्लोली एक पॉन्ड के पास उसने पानी पिया उसके बाद हो चलने लग गई जैकी ने रोड उपर नजर रखी यानि कि जूल्स हुआ से भाग ना सके जूल्स भागते भागती घर पर आके उसने फोन को ढूणने की कोशिश की पर जैकी ने सब को छुपा दिया था उसे लैपटॉप मिलता है पर यहाँ पर वाइफा वेगरा कुछ भी नहीं था जूल्स ने फिर फरस्टेट कीट निकाला और खुद को स्टीच कर दिया जाकी घर के पास आई तो समझ जा थी कि जूल्स घर के अंदर ही है उपर गई तो जूल्स का बलड उसने देखा वो जल्दी से बाहर आई तो जूल्स बोट लेकर नदी पार करने की कोशिश कर रही थी वो बैचारी इंजोर्ट है तो जल्दी से भाग नहीं सकती जाकी भी बोट लेकर उसके पास आ रही थी वो फाइनल उसके बोट में चड़ गए और कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा सिर्व में जो कहती हूँ वैसा करती जाओ बोट चलाते चलाते सारा के घर के पास आ गए थे डैनियल बाहरी था तो ने कहता है कि क्या सब कुछ ठीक है जैकी जूल्स को वान कर दिये कि अगर तुमने कुछ भी कहा तो डैनियल और सारा दोनों को मार डाली गी जैकी ने डैनियल से कहा कि सब कुछ ठीक है हम जरा सिर्फ ठक गए थे तो अब वापस जा रहे है कल संडे था तो डैनियल ने उसे याद करा कर दी जैकी ने कहा कि कल हम जरा बीजी है जूल्स मोके का फायदा उटा कर गए थे कि आज रात हम फ्री है तुम आ सकते हो अब ये जैकी के लिए एक प्रॉलम बन गई थी वो जूल्स को घर लेकर आए उसे नहला दिया उसके सारे वूंज को कवर अप कर दिया जूल्स पुछती कि क्या कभी तुमने मुझे प्यार किया था जैकी ने कहा कि ये सब कुछ सिर्फ मैं पॉलिसी के पैसों के लिए घर रही हूँ शादी के तुरंद बाद जैकी ने एक्सिडेंटल डेट के एक बहुत बड़ी पॉलिसी निकाल ली थी जैकी ने फिर से जूल्स को वान किया कि अगर तुमने सारा को कुछ भी बता है तुमें उन दोनों को मार डालूंगी रात में जब उन दोनों का आने का वेट कर रहे थे तो जूल्स कहती है तुमें हेल्प की जरूरत है मैं हमेशा तुम्हारा साथ दोंगी तुम्हें हेल्प करोंगी अगर तुम चाहो तो इन सब से हम बहुत दूर जा सकते हैं जैकी समझ गई कि जूल्स सिर्फ उसे मैनोबलेट करने की कोशिश कर रही है उसके जाल मियों नहीं फस दी इसके बाद सारा और डैनियल घर पर आ गए टिनर पर सारा जूल्स से बुछती है तुम्हें कब पता चला था कि तुम जैकी से प्यार करती हो जूल्स ने कहा कि मेरे लिए प्यार स्लो हुआ था स्लोली स्लोली में जैकी को जानती गए उसकी अच्छी चीज़े पुरी चीज़े इन सारी चीज़ों को मैंने एकसेप्ट किया था जब आप शादी करते हो तो एक चांस लेते हो और होप करते हो कि आपको सब कुछ अच्छा ही मिले मैं बहुत ही लगी हूँ कि मुझे जैकी जैसी वाइफ मिले सारा और डैनियल को कुछ भी वियर नहीं लगता मुजिक विगरा लगा कर ये ड्रिंक कर रहे थे डैनियल जैकी से कहता है कि सारा को लगता है कि तुम ज़रा अजीब हो इसे के बैरलल में जूल जब सारा के साथ थी तो सब कुछ उसने उसे बता दिया सारा जोर से डैनियल को चिला कर गया दिया कि जैकी से दूर हो जाओ सारा समझ गई और तुरंत वो डैनियल का गला काट देती है जाके फिर अंदर आकर सारा के पीछे बागी वो उसे भी मार डाल दिया वो नीचे जूल्स के पास आए उसने कहा कि मैं कितने भी लोगों को मारू मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता ये सब तुमारी गलती है इसके बाद उसने सारा के सामने इन दोनों की बॉडिस को काट डाला उसने लेक का सर्वे किया था ये बहुत ही डीप था तो जाकर ये बॉडि उसमें टुबा कराते है सारी क्लीनिंग जैके ने जूल्स को ही करने के लिए जूल्स समझने पा रही थी कि जैकी इस तरीके से क्यों है उसे बुछती है कि तुमारी मदर या फादर ने तुम्हें बचपन में कुछ किया था जैके ने कहा कि मेरा बचपन एकदम परफेक्ट था इस सब कुछ मैं पैसों के लिए कर रही हूँ उन्होंने घर से सारे सबुद मिटा दिया जूल्स को जैकी बान कर उसी के पास सो जाती है जूल्स ने हैंकप से निकलने की बहुत कुशिश किये और फाइनल यो निकल जाती है पास का चाकूस ने लिया और जैकी को मार डाल दिया पर इस सिर्फ एक उसका सपना था एक्षियल में इस हैंकप से निकल नहीं पाई थी अगली सुबह जूल्स को खाना वेगरा सब कुछ देती है उसका प्लान था कि जूल्स जब ठीक हो जाएगी तो फिर से माउंडन के पास जाकर उसे धक्का दे देगी इससे सब को लगेगा कि यह एक्सिरेंट था और कोई भी उस पर शक नहीं करेगा जैकी जब अलग रूम में थी तो जूल्स ने एक डिपी देखी जैसा निकलेस जैकी ने जूल्स को गिफ्ट किया था वैसे ही बहुत सारे निकलेस यहाँ पर पड़े हुए थे नाल देती है वो भागी तो जैकी भी उसका पीछा करती है भागते भागते जूल्स फिर से उसी मौंडन पर आए जैकी ने कहा कि अब तुम कहीं भी भाग नहीं सकती है उसके पास आ रही थी तब बेहो शोकर नीचे गिर गे जूल्स ने उसका चाकू ले लिया उसे मारना चाहती थी पर योग कर नहीं सकती जूल्स बहुत आगे आ जाती है वो जब फिर से जैकी को बचाने के लिए तो जैकी वहाँ पर थी नहीं वो फे जल्दी से घर पर आई एक गन निकालती है और जोर से उसने स्टूरियो लगाया तो उसने जैकी को मारने का डिसाइड कर ल तुम उसे चलाओगी तो तुम्हारे हाथ में उफट जाएगी तुम्हें एक किलर नहीं हो जूल्स जैकी पर गोली चला दिया पर वो बच गई इन दोनों में बहुत फाइट हुई फाइनली जैकी ने जूल्स को भेहुश कर दिया था उसे घसिट ते फिर से हिल पर लेकर आई उपर से फिर से नीचे गिरा देती है घर पर आने के बाद जैकी ने पुलीस को कॉल किया जैकी को टाइबिटेस की भीमारी थी और बहुत टाइम से उसने कुछ खाया नहीं था तो इंसुलिन की जगा हैड्रोजन पेरोकसाइड उसमें मिला दिया था तुम्हारा ब्ल इसके वो तुम्हारी दिमाग तक पहुचेगा वैसे तुम्हारी डेत हो जाएगी जैकी जल्दी से भागने लगे वो किसी की हेल प्ले पाती इससे पहले उसकी डेत हो जाती है इसके बाद हम जूल्स को फिर से खुन से लटपत देखते हैं वो थोड़ा भी मूव कर नहीं रही थी मूवी के लास्ट मुमेंट पर हमें उसकी सास लेने की आवाज आती है इसका मतलब है वो अब भी जिन्दा है उसने फाइनली जायके से बदला भी ले लिया है वो एक फाइटर थी और बॉल्योड मूवी की हिरो की तरह जल्दी से मरने वालों में इसे नहीं थी इ फिर से मिलेंगे और एक नहीं के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया